नमस्ते भैया, राम राम, कैसे हैं आप लोग? तो भैया देखिए, यूपी में तो खेला हो गया। इतना जोर शोर से बना था इंडी अलायंस, ये कहा गया कि बीजेपी को हराने के लिए सब लोग एकजुट हो जाओ, सब ताम झाम दुनिया भर का हुआ। लेकिन फाइनली क्या हुआ कि यूपी में उपचुनाव जब आया तो ये गठबंधन की ऐसी तैसी हो गई। अखिलेश यादव ने ट्वीट किया आज सुबह सुबह, लिख रहे हैं कि सीट नहीं जीत जरूरी है। ठीक है भाई, जीतिए, अच्छी बात है, राजनीति है, सबको जीतना चाहिए। लेकिन कांग्रेस का बैक होना अपने आप में समझिए ना भैया कि एकदम से जो है पूरा गुड़ गोबर करने वाला है। इसकी एक बड़ी वजह आपको बताते हैं। वो क्या है कि कांग्रेस जो है वो ये दिखाने की कोशिश कर रही है उसका महाराष्ट्र और झारखंड पे फोकस ज्यादा है, लेकिन खेला तो असल में यूपी में बहुत पहले से गड़बड़ा गया था। मध्य प्रदेश का चुनाव भी याद करिए। इसके अलावा भी कहूँ बहुत सारा कुल बवाल है इसमें, वो बवाल बताएंगे। लेकिन भैया एक काम कर लीजिए, एक तो भैया हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा भैया वो लाइक वाला बटन जो है ना वो दबा दीजिए, ठीक है। कहें कि ऐसा बवाली वीडियो आपके लिए परमानेंट लेके आते रहेंगे, ठीक है ना। कर दिया ना भैया। चलिए, यूपी में जो है बड़ा भाई कौन, इसको लेके समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में जो है खींचतान लोकसभा चुनाव के बाद ही शुरू हो गई थी। कांग्रेस भाई सबसे पुरानी पार्टी है तो वो कहते नहीं मैं बड़ा भाई हूँ, और समाजवादी पार्टी सबसे ज़्यादा सीट वाली पार्टी है, तो जाहिर सी बात है नैतिक तौर पर तो उसी को बड़ा भाई होना चाहिए। अब मामला फंसा कहाँ, समझिए। जैसे क्या हुआ कि पहले अजय राय जो है, अजय राय कांग्रेस के जो यूपी वाले अध्यक्ष जी हैं, वो जानते हैं उनका दिक्कत यह है कि वो जब से अध्यक्ष बने हैं ना तब से जो है वो थोड़ा भौकाल में ज़्यादा रहते हैं। पीछे वाला जो मध्य प्रदेश का चुनाव हुआ था काम वही खराब किए थे, वो इतना लंबा लंबा छोड़ दिए कि अखिलेश जी खिसिया गए, उसको उतार दिए तीस पैंतीस सीट पे प्रत्याशी। और आंकड़ा देखेंगे ना तो जो ग्वालियर चंबल संभाग है जहाँ पे आ, समाजवादी पार्टी का अच्छा खासा प्रभाव माना जाता है, उस इलाके में यादव जी लोगों का हिसाब किताब समाजवादी पार्टी के प्रति थोड़ा सा बढ़िया है, उन इलाकों में बहुत नुकसान हुआ कांग्रेस को और भाजपा को फायदा मिल गया। तो अब वही जो है उसके बाद से कांग्रेस सतर्क हुई। फिर देखिए भैया लोकसभा चुनाव में जो है हिसाब किताब ठीक रहा, सीट भाई जो मिली कांग्रेस को उसमें से छह सीट निकाल ले गई। लेकिन अखिलेश यादव की वजह से ना कांग्रेस का जनाधार तो क्या है आपको पता ही है। अब ये हुआ है कि अखिलेश यादव महाराष्ट्र में सीट मांग रहे थे, अब महाराष्ट्र में सीट मांग रहे थे तो कांग्रेस को लगा कि जो है हम यूपी में बार्गेनिंग कर ले जाएंगे, तो अजय राय ने कहा कि पांच सीट भाई हमको चाहिए। अखिलेश ने अभी दे कि न दें, जैसे हरियाणा का चुनाव परिणाम आया अगले दिन अखिलेश ने जो छह सीट डिक्लेयर कर दी, तो मैंने पांच तो देने सर है, नौ पे चुनाव हो रहा है तो छह डिक्लेयर कर दिया, मैंने बचे गए तीन, बदिया में एक और पर डिक्लेयर कर दिया सात, बचे गया दो, गाजियाबाद और खैर सीट। अब देखिए भैया, अब खेला क्या हुआ है कि जो है ये गाजियाबाद और खैर सीट जो है ये तो सपा ने छोड़ रखी थी, अब कांग्रेस के सामने मुश्किल ये थी कि गाजियाबाद और खैर सीट दोनों सीट ऐसा है ना भैया कि जहां कांग्रेस समझिए कि लगभग बीस पच्चीस साल से वहां पे कोई जीता नहीं है कांग्रेस का। अब कांग्रेस को लगा कि भाई लगा होगा कि बेइज्जती हो जाएगी, तो कहे कि नहीं भाई ठीक है आप लड़िए, हम पीछे से आपका सपोर्ट करेंगे। ऐसे थोड़े होता है, है ना। वो हमारे ताऊ जी मिल गए थे, बड़का ताऊ जी कह रहे थे कि असल में कांग्रेस डर गई थी। और कांग्रेस डर इसलिए गई थी कि मान लीजिए दो सीट मिले दोनों हार जाएं और दोनों सीट ऐसा है जहां कांग्रेस दो तीन दशक से बाहर है, तो भाई नैतिक तौर पे हार होगी, फिर सपा के सामने कांग्रेस की बार्गेनिंग पावर कमजोर हो जाएगी, तो इसलिए कांग्रेस बैक हो गई। हम सोच रहे थे कि महाराष्ट्र में एक और अखिलेश जी जो है ज़्यादा सीट मांग रहे हैं, यूपी में बदिया में कहे कि नहीं तीन सीट भी दे देंगे, ऐसा सूचना आया था बाद में वो खैर। तो ऐसे में अखिलेश जी जो है, इसका मतलब कि अब यूपी में जब ये हुआ है कि अब कांग्रेस नहीं लड़ेगी, तो अखिलेश जी को महाराष्ट्र में क्या मिलेगा? भाई साहब ये तो सोचने वाली बात है ना। आप समझिए कि जब अखिलेश जी यूपी में जब कांग्रेस को स्पेस नहीं दिए तो महाराष्ट्र में उनको कांग्रेस स्पेस देगी नहीं ना। चलिए देखते हैं क्या होता है। तो भैया आज की कहानी में इतना ही, फिर मिलेंगे कोनो बढ़िया बवाली कहानी के साथ, ठीक है ना। तब तक के लिए राम राम।